जो कोई मनुष्य बिलुष्य का दर्शन करते स्पर्श करते हो मनुष्य सामन्य पाप नहीं अगोर पाप में से मुक्त हो जाए गए इसलिए बिलुष्य का दर्शन की भी इसको स्पर्श भी और कभी अवस्थर मिले तो बिलुष्य की परिक्रमा भी करें बिलुष्य को जल स इंचन करने से शिव कुजा का पल मिलता है बिलुष के निचे दिप प्रद्वलिक करने से साथ तत्व गिनान संपन्नों उसको तत्व गिनान की प्राप्ति होगी शिव महापड़ ग्रंतर बहुत विस्तार से बिलुरुक्ष पर बिलुपत्र की महिमा कही है एक आउशद्धी है बिलुष एक जड़ी बुट्टी है अरुवेद के अंदर बिलुष की बहुत सारी महिमा है और इसलिए बिलुष की महिमा कही है कि वात्राण को पवित्र भी करते हैं वात्राण को सुगंधी भी करते हैं इसलिए मनुष्य को ऑक्सिजन नहीं मनुष्य को प्राण देते हैं बहुत सारे वुरुख्ष ऐसे हैं मनुष्य को प्राण देते हैं जिनकों प्राण वायू कहते हैं यह बिलुख्ष की महिमा है इसलिए कहीं आउसर मिले तो जुरूर बिलुरुक्ष लगाना चाहिए बिलुक्ष की सिवा करने चाहिए और वुरुक्ष आमारा जीवन है हर धर्ती पर जो वुरुक्ष नहीं रहेगा तो मनुष्य जाती धर्ती पर जीवित नहीं रहेगा आज हम विकास के नाम पर हजाओर वुर्ख्षों को काट रहे हैं बेहर रहें वुर्ख्ष को काट रहे हैं इसलिए हमारे जिवन में हम बड़े-बड़े मंदिर न बना सकें अउश्यदाले विद्याले न बना सकें आप जिवन में इतना तो जरूर कर सकते हैं एक उरुक्ष तो जरूर लगा सकते हैं इतना तो जरूर करे हम